नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज हम बात करेंगे Ultrasonic Welding के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस वर्ड को समझते हैं कि अल्ट्रासोनिक वर्ड क्या रिप्रेजेंट करता है। देखिए, सोनिक जो होता है इसको कहा जाता है साउंड, और अल्ट्रा एक वह रेंज होती है, फ्रिक्वेंसी की एक ऐसी रेंज जिसके बाद हम उसको अल्ट्रासोनिक वेव्स के नाम से जानते हैं। तो ये जो रेंज होती है अल्ट्रा, ये होती है हमारी बीस हज़ार से स्टार्ट और हायर, बीस हज़ार हर्ट्ज एंड हायर हर्ट्ज। ठीक है, अगर इतनी हाई फ्रिक्वेंसी का यूज़ हम इस वेल्डिंग मशीन में करेंगे तो इसको कहा जाता है ULTRASONIC WELDING MACHINE. अब हम बात करते हैं सबसे पहले इस ULTRASONIC WELDING MACHINE की कौन-कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। तो सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक्स इसकी ये होती है कि यह हमारी एक सॉलिड स्टेट वेल्डिंग है, और सॉलिड स्टेट वेल्डिंग को हम ऑटोजीनियस वेल्डिंग के नाम से जानते हैं, यानी कि एक वह सी वह वेल्डिंग जिसमें हम किसी भी प्रकार के फिलर मटेरियल का यूज़ नहीं करते, उसको ऑटोजीनियस या सॉलिड स्टेट वेल्डिंग कहा जाता है। तो दूसरा हमारे ये पता चला इसमें नो फिलर मटेरियल यूज़, हम किसी भी फिलर मटेरियल का यूज़ इस वेल्डिंग में नहीं करेंगे। इसमें किसी भी प्रकार के फ्लक्स का भी यूज़ नहीं किया जाता, तो नो फ्लक्स यूज्ड। और हम इसमें किसी भी प्रकार के एक्सटर्नल हीट सोर्स का भी यूज़ नहीं करते, यानी नो एक्सटर्नल हीट यूज्ड। ठीक है, इससे ये पता चलता है कि इसके मशीन यानी इस वेल्डिंग प्रोसेस के दौरान जो हीट डेवलप होती है उसी का हम यूज़ करेंगे। पांचवें हम बात करते हैं इसमें जो हम क्या चीज़ यूज़ करेंगे। फिर एक तो इस हाई फ्रिक्वेंसी का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे फ्रिक्वेंसी का, साथ के साथ इसमें यूज़ करेंगे एक प्रेशर का, जो कि हम ऊपर लोड के द्वारा प्रोवाइड करते हैं। साथ में हम करेंगे इसमें एक प्रेशर, ये हमारा एक स्टैटिक प्रेशर होता है। चलिए बात करते हैं फिर इसके हर एक पार्ट्स की। सबसे पहले हमारी ये जो वेल्डिंग मशीन होती है, ULTRASONIC WELDING MACHINE, ये सबसे पहले हमारे एक पावर सोर्स से कनेक्टेड होती है, और ये पावर सोर्स हमारा एसी टाइप का पावर सोर्स होता है। हम इसमें डीसी यूज़ नहीं करते, क्यों? क्योंकि हमें एक साइन वेव चाहिए होती है जो कि इस हर्ट्ज तक पहुंच सके। तो हम एसी का यूज़ करेंगे, और यह हमारी कितनी होती है जनरली जो हमें प्रोवाइड की जाती है, ये दो सौ बीस वोल्ट पे मिलती है, जिसके अंदर हमारा साठ हर्ट्ज तक के हमारी फ्रिक्वेंसी रेंज मिलती है। देखिए साठ हर्ट्ज एक बहुत बहुत छोटी रेंज है जिसको हम और हम इस वेल्डिंग मशीन में आप देखिए बीस हज़ार से ज़्यादा हर्ट्ज यूज़ करते हैं। तो हम सबसे पहले फ्रीक्वेंसी कन्वर्टर का यूज़ करेंगे। फ्रीक्वेंसी कन्वर्टर क्या करेगा, इस लोअर फ्रीक्वेंसी को हायर फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट कर देगा, इसको कर देगा हाई। यही है हमारा फ्रीक्वेंसी कन्वर्टर। और कितनी हाई कर देता है, हम इसमें यूज़ करते हैं बीस हज़ार हर्ट्ज से लेकर साठ हज़ार हर्ट्ज तक की पावर सप्लाईज। ठीक है, ये हर्ट्ज हमारा फ्रीक्वेंसी की यूनिट होती है। अब ये देखिए, इस फ्रीक्वेंसी कन्वर्टर ने इस स्मॉल हर्ट्ज को इतना हाई हर्ट्ज में कन्वर्ट कर दिया। तो फर्दर ये हमारे ट्रांसड्यूसर में जाता है। ट्रांसड्यूसर एक ऐसी डिवाइस होता है जो कि हमारी इस हाई फ्रीक्वेंसी को एब्जॉर्ब करके वाइब्रेशन एनर्जी में कन्वर्ट करता है। यानी कि हमारा यहाँ पर हमें मिली एक वाइब्रेशन एनर्जी, ठीक है, और वाइब्रेशन एनर्जी एक तरह की हमारी मैकेनिकल एनर्जी है। और फ्रीक्वेंसी कन्वर्टर ने यहाँ पे जो हमारी एनर्जी थी वो हमारी एक तरह से इलेक्ट्रिकल एनर्जी थी, तो यहाँ पे एनर्जी का कन्वर्ट हो गया। हाई फ्रीक्वेंसी को हमने वाइब्रेशन में कन्वर्ट कर दिया with the help of a transducer. तो ये हमारा ट्रांसड्यूसर इस तरह की वाइब्रेशन एनर्जी क्रिएट करता है। अब देखिए, ये ट्रांसड्यूसर हमारा कनेक्ट होता है रीड से। रीड हमारा वाइब्रेशन एनर्जी को हमारे वर्कपीस तक पहुंचाता है with the help of a sonotrode, और इस सोनोट्रोड को हॉर्न के नाम से भी जाना जाता है। अब ये सोनोट्रोड क्या करता है, ये हमारी जो वाइब्रेशन एनर्जी जो हमारा ट्रांसड्यूसर प्रोड्यूस कर रहा है उसको इस वर्कपीस तक पहुंचाता है। तो यहाँ पे हमारी वाइब्रेशन एनर्जी हमें मिलती है। इस वाइब्रेशन एनर्जी को शीयर एनर्जी भी कहा जाता है। ये हमारी शीयर एनर्जी है। शीयर एनर्जी का होता क्या है, मतलब शीयर एनर्जी जब दो सरफेस आपस में एक दूसरे के अगेंस्ट जब रब की जाए, ठीक है, इस तरह की जो एनर्जी होगी, जैसे कि हमारे यहाँ पे कैसी एनर्जी है इस सोनोट्रोड टिप के पास वाइब्रेशन एनर्जी, और ये वाइब्रेशन एनर्जी हमारे वर्कपीस को प्रोवाइड करी, तो यहाँ पे हमारी शेयर एनर्जी है जो कि डायनेमिक है नेचर में, ये हमारी एक तरह की डायनेमिक एनर्जी है। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे कैसे वेल्डिंग परफॉर्म होती है। अब हम आ गए वेल्डिंग प्रिंसिपल की तरफ, तो थोड़ा ध्यान से समझिएगा। देखिए, ये मेरा वर्कपीस वन है और ये मेरा वर्कपीस टू है। इसको मैं थोड़ा जूम और डिटेलिंग करके यहाँ पे बताता हूँ। ये मेरा वर्कपीस है, वर्कपीस वन, और नीचे मेरा वर्कपीस है ये वर्कपीस टू। पहले आप इसकी छोटी सी थ्योरी को समझिए। होता क्या है, अगर दो सरफेस परफेक्टली स्मूथ हो, जिनके अंदर किसी भी तरह की कोई पीक्स एंड वैलीज ना हो, कोई भी ऑक्साइड ना हो, किसी भी तरह की कोई इम्प्योरिटीज ना हो, तब हम यहाँ पे उन दोनों को ईजिली वेल्ड कर सकते हैं, जिसमें हमें केवल और केवल थोड़ी सी हीट एनर्जी चाहिए और एटॉमिक लेवल की हमारी बॉन्डिंग क्रिएट हो जाएगी। मगर प्रैक्टिकल ऐसा पॉसिबल नहीं होता। तो होता क्या है, प्रैक्टिकल होता ये है, शीट वन और शीट टू के बीच में जो सरफेस होता है ये परफेक्टली स्मूथ नहीं होता। तो क्या होता है, इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ पीक्स एंड वैलीज होती हैं। ठीक है, ये कुछ मैंने पीक्स एंड वैलीज बना दी है और इन पीक्स एंड वैलीज के बीच में ही हमारे यहाँ पे इम्प्योरिटीज भरी होती है। ठीक है, जो हमें सराउंडिंग एयर से मिलती है। साथ के साथ इन दोनों के बीच में ऑक्साइड की एक लेयर होती है। थोड़ा ध्यान से समझिए, ये ऑक्साइड हम इसको अवॉइड नहीं कर सकते अगर कोई भी चीज़ ओपन टू एयर रखी हुई है। क्यों? कोई भी मेटल है, मान लीजिए यही मेटल है, जब भी कोई मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है तो वो बनाता है ऑक्साइड। तो हम इसको साफ कर दें तो हट सकता है, बट जैसे जैसे समय बीतेगा ऑक्सीजन के साथ मेटल कॉन्टैक्ट बनाएगा तो दोबारा ऑक्साइड क्रिएट हो जाता है। इसलिए इम्प्योरिटी और ऑक्साइड को हम हटा नहीं सकते। तो हम इसमें करेंगे क्या, हमें यहाँ पे जो एनर्जी मिली वो किस तरह की एनर्जी है, वाइब्रेशन एनर्जी है। ठीक है, हमें वर्क पीस ऊपर सोनोट्रोड रोड से मिला, इस वाली में वाइब्रेशन एनर्जी। जब ये वाइब्रेशन एनर्जी शीट वन के साथ वाइब्रेशन करेगी और ये शीट वन शीट टू के साथ सरफेस कॉन्टैक्ट में है, तो यहाँ पे इन दोनों के बीच में जनरेट होता है फ्रिक्शन। ठीक है, और ये जो फ्रिक्शन की रेंज है ये हमारे जो भी हमारा मेटल यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है उसके अबाउट अगर बात की जाए तो 35% से लेकर 50% तक ऑफ टेम्परेचर ऑफ मेल्टिंग, यानी मेटल का जो टेम्परेचर है मेल्टिंग टेम्परेचर, उसके 35% से लेकर 50% तक के बीच में ये फ्रिक्शन एनर्जी डेवलप होती है। फ्रिक्शन एनर्जी क्या करती है? फ्रिक्शन एनर्जी हमारे यहाँ पर हीट एनर्जी को प्रोड्यूस करती है। तो इन दोनों के बीच में हमारी क्या हो गई, हीट एनर्जी प्रोड्यूस हो गई ड्यू टू फ्रिक्शन। यहाँ पे हमारी हो गई हीट एनर्जी प्रोड्यूस। ये हीट एनर्जी क्या करेगी, इन दोनों के बीच में इन दोनों का जो जोन है या लेवल है उसको प्लास्टिक स्टेज में कन्वर्ट कर देगी। तो हमें इससे ये पता चला, अब यहाँ पे जो दोनों सरफेस है उन दोनों के बीच में जो जोन है वो प्लास्टिक स्टेज में कन्वर्ट हो गया है ड्यू टू द फ्रिक्शन, और इस फ्रिक्शन के कारण जो हीट डेवलप हुई है उसके कारण। इससे होता क्या है, देखिए इस तरह का जो मोशन है वाइब्रेशन मोशन, उसके कारण इसके बीच में जो भी इम्प्योरिटीज थी या जो भी ऑक्साइड था वो फ्लश्ड आउट हो जाता है। फ्लश्ड आउट का मतलब इससे बाहर चला जाता है इनके एजिस से निकल के, और हमारा यहाँ पे अब जो सरफेस है उसको हम कह सकते हैं ये हमारी कि इसके अंदर भी किसी भी तरह की ना तो कोई इम्प्योरिटीज़ है ना ही कोई ऑक्साइड की लेयर है।
अब हमें एक चाहिए छोटा सा प्रेशर जो इन दोनों को जोड़ सके। वो प्रेशर अप्लाई किया जाता है यहाँ पर लोड की हेल्प से। तो यहाँ पे जो रीड होता है वो क्या करता है, इस लोड को वर्टिकल डाउनवर्ड मोशन में ट्रांसफर करता है। ठीक है, तो यहाँ पे साथ के साथ यहाँ पे वर्टिकल डाउनवर्ड मोशन मिला हमारे वर्कपीस वन की हेल्प से। वर्कपीस टू ऑलरेडी हमारे एनविल के हेल्प से स्टेशनरी पोजीशन में है, ऊपर से हमें लोड की हेल्प से नीचे की तरफ एक दबाव मिला, एक प्रेशर मिला, जिसके कारण ऑलरेडी प्लास्टिक जोन में थे तो इनके बीच में एटॉमिक लेवल की बॉन्डिंग हो जाती है। इसी को कहा जाता है ULTRASONIC WELDING. अब देखिए बात करते हैं कि यार इसके कुछ एडवांटेज क्या है और क्या डिसएडवांटेजेस है। तो देखिए एडवांटेजेस की अगर बात कर ली जाए जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो सबसे पहली जो सबसे खास इंपॉर्टेंट है ULTRASONIC WELDING की, इसके अंदर जो हीट अफेक्टेड जोन जो बनता है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हैज कहा जाता है, वो बहुत ही बहुत ही कम होता है, बहुत ही नेग्लिजिबल होता है, यानी ना के बराबर होता है। क्योंकि एक तरह की ये सॉलिड स्टेट वेल्डिंग है और सॉलिड स्टेट वेल्डिंग में हमारे रेसिडुअल स्ट्रेस जनरेट होने के चांस बहुत ज़्यादा होते हैं, मगर यहाँ पर किसी भी प्रकार का जो रेसिडुअल स्ट्रेस होता है वो बहुत लिमिटेड होता है। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, less residual stress develop during welding process, यानी अब जितना कम रेसिडुअल स्ट्रेस डेवलप होगा उतना हमें फर्दर कम से कम हीट ट्रीटमेंट यूज करने पड़ेंगे। तीसरा जो हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसमें dissimilar metal can be easily weld, यानी हम किसी भी डिसिमिलर मेटल को, चाहे वो मेटल हो या नॉन मेटल हो, चाहे इवन वो प्लास्टिक हो, वहाँ पे हम इसको ईजिली ज्वाइन कर सकते हैं। कुछ डिसएडवांटेज की बात कर ली जाए तो सबसे जो ज़्यादा इसकी एक डिसएडवांटेज है वो ये है कि यहाँ पे हम जो हमारी शीट की जो थिकनेस है वो बहुत लिमिटेड होती है, यानी डिसएडवांटेज में जो इसकी शीट की थिकनेस है वो केवल और केवल मैक्सिमम तीन एम एम तक होनी चाहिए, इसके ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा होगी तो यहाँ पे जो फ्रिक्शन डेवलप होगा वो बहुत कम हो जाएगा और वो कम फ्रिक्शन हमारे कम हीट को प्रोड्यूस कर पाएगा और एटॉमिक लेवल की बॉन्डिंग नहीं हो पाएगी। दूसरी चीज़ जो ये है कि यहाँ पर जो हम जॉइंट करते हैं तो कैसी सरफेस होनी चाहिए, एक दूसरे के अबाउट होनी चाहिए, एक दूसरे के ऊपर होनी चाहिए, और इस तरह की पोजीशन को लैप पोजीशन कहा जाता है, यानी लैप पोजीशन इज पॉसिबल, यानी कि हम यहाँ पे बट वेल्ड नहीं कर सकते ULTRASONIC WELDING की हेल्प से, क्योंकि यहाँ पे जो हीट अफेक्टेड जोन है इस वेल्डिंग में वो बहुत कम होता है। इसलिए याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ, इस वेल्डिंग का यूज़ हम न्यूक्लियर रिएक्टर में करते हैं। तो दोस्तों ये था बहुत इंपॉर्टेंट ULTRASONIC WELDING machine के बारे में। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। Thank you for watching.